नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB TECH में। आज है 20 मार्च 2022 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें। सबसे पहली अपडेट देखिए यहाँ पर है कि परीक्षाओं से भरा होगा मार्च महीने का आखिरी सप्ताह। होली की छुट्टियों के खत्म होने के साथ ही पाँच लाख छात्र छात्राओं को परीक्षा में शामिल होना है। 22 मार्च से परीक्षाओं का दौर शुरू हो जाएगा। पॉलिटेक्निक हो गया, UP BOARD की हाई स्कूल इंटर की परीक्षाएं हो गया, लखनऊ विश्वविद्यालय स्नातक स्तर की परीक्षाएं भी उनतीस मार्च से शुरू हो रही हैं। पॉलिटेक्निक में तीन लाख, UP BOARD में लगभग नब्बे हज़ार एवं स्नातक प्रथम सेमेस्टर की परीक्षाओं में लगभग सवा लाख छात्र छात्राएं शामिल हो रही हैं। और ये अपडेट सिर्फ और सिर्फ लखनऊ की है, पूरे प्रदेश की नहीं, केवल लखनऊ की बात यहाँ पर की गई है। ठीक है, जो लखनऊ जिले में परीक्षाएं होनी है। आगे देखिए लिखा है कि पॉलिटेक्निक विषम सेमेस्टर की परीक्षाएं बाईस मार्च से अप्रैल तक होंगी। साथ ही UP BOARD हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की परीक्षाएं चौबीस मार्च से एक सौ छब्बीस केंद्रों पर होगी लखनऊ में। UP BOARD परीक्षा शुरू होने के चार दिन बाद से लखनऊ विश्वविद्यालय स्नातक प्रथम सेमेस्टर की परीक्षाएं शुरू हो जाएंगी। परिषदीय विद्यालयों में वार्षिक परीक्षाएं भी बाईस मार्च से सत्ताईस होकर तक चलेंगी। ठीक है, तो कुल मिलाकर के लखनऊ हो या अन्य कई सारे ज़िले हों, सभी में मार्च का जो अंतिम महीना है वो काफ़ी व्यस्तता वाला रहेगा परीक्षार्थियों के लिए और यहाँ पर अलग-अलग परीक्षाएं हो रही हैं। साथ में बताना चाहेंगे UP BOARD के जो प्रवेश पत्र हैं वो स्कूल से आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। कल इक्कीस मार्च से आपको जो है एडमिट कार्ड है वो मिल जाएंगे। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर देखिए अगली अपडेट है पुलिस विभाग को लेकर के। लिखा है कि पुलिस महकमे की कई यूनिटों में नौ सौ पद सृजित, आठ हवाई अड्डों की सुरक्षा के लिए एक सौ सैंतालीस पद सृजित, शासनादेश जारी। एटीएस में भी बढ़ाए गए अड़सठ पद। तो शासन ने पुलिस महकमे के विभिन्न इकाइयों में लगभग नौ सौ पदों का सृजन किया है। गृह विभाग की ओर से जारी शासनादेश के मुताबिक रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के तहत प्रदेश के आठ हवाई अड्डों की सुरक्षा व्यवस्था के लिए एक सौ सैंतालीस पदों का सृजन किया गया है। इसमें ऐसे आठ निरीक्षक, ग्यारह उप निरीक्षक और दस चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी व दस ट्रेडमैन के पद स्वीकृत किए गए हैं। चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी और ट्रेडमैन का पद जो है आउटसोर्सिंग से भरा जाएगा। तो कुल मिलाकर के ये नए पद सृजित हुए हैं। आने वाले टाइम पर इन पर भी भर्तियाँ देखने को मिलेगी और एटीएस में भी यहाँ पर अड़सठ पद बढ़ाए गए हैं। चलिए बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। CBSE की तरफ से अपडेट है कि CBSE बारहवीं का जो सत्र वन का टर्म फर्स्ट का रिजल्ट है वो जारी कर दिया गया है और ये जो रिजल्ट है स्कूलों को भेजा गया है। ठीक है, और इसमें सिर्फ थ्योरी के अंक बताए गए हैं। तो CBSE ने शनिवार को बारहवीं सत्र वन परीक्षा के नतीजे जारी कर दिए। बोर्ड ने बच्चों का प्रदर्शन स्कूल को भेज दिया है, यानी स्कूल से ही आप लोग इस रिजल्ट को चेकआउट कर पाएंगे। ठीक है, ऑनलाइन ये रिजल्ट जारी नहीं किया गया है।
यहाँ पर देखिए अपडेट है पीसीएस 2022 को लेकर के। आप लोग जानते हैं पीसीएस 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन लिए जा रहे हैं। अगर आप ऑनलाइन आवेदन नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो government job centre dot com से कर सकते हैं। साथ में इसका डिटेल्ड वीडियो भी हमने बनाया हुआ, तो वीडियो को भी आप लोग चैनल पर जा कर के देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अपडेट है मुख्य परीक्षा को लेकर के। लिखा है कि पीसीएस मेंस में शामिल किए जाएँ रक्षा अध्ययन समाज कार्य। जो मेंस एग्जाम होता है उसमें एक ऑप्शनल विषय लेना होता है, तो ऑप्शनल विषय में ये जो रक्षा अध्ययन समाज कार्य हटा दिया गया है, तो छात्र मांग कर रहे हैं कि ये विषय शामिल किए जाएं और स्टूडेंट के काफ़ी लोकप्रिय विषय माने जाते हैं, लेकिन विगत कुछ वर्षों से इस पर इन विषयों को हटा दिया गया लोक सेवा आयोग के द्वारा। तो उसी के बारे में अपडेट दिया गया कि पीसीएस 2022 की मुख्य परीक्षा में रक्षा अध्ययन और समाज कार्य विषयों को पुनः शामिल किए जाने की मांग तेज हो गई है। प्रतियोगी छात्रों ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को ज्ञापन प्रेषित करके मांग की है कि पीसीएस मेंस में इन दोनों विषयों की लोकप्रियता को देखते हुए इन विषयों को शामिल किया जाए। कई सारे नाम यहाँ पर देख पा रहे होंगे जिन अभ्यर्थियों ने यहाँ पर पत्र लिखा है और दोनों ही विषय छात्रों का कहना कि प्रासंगिक हैं। प्रतियोगी छात्रों के लिए सर्वाधिक लोकप्रिय विषय रहे हैं। रक्षा अध्ययन और समाज कार्य विषय प्रदेश के तकरीबन सभी विश्वविद्यालयों एवं महाविद्यालयों में पढ़ाए जाते हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के संदर्भ में इन विषयों की बहुत ज़्यादा भूमिका है, ठीक है। और रक्षा अध्ययन समाज कार्य 1990 के दशक से पीसीएस मुख्य परीक्षा के विषय रहे हैं, लेकिन आयोग ने इन्हें दो हज़ार उन्नीस में इन दोनों विषयों को वैकल्पिक विषयों की सूची से बाहर कर दिया। तो अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं कि इन दोनों विषयों को फिर से शामिल किया जाए। राज्य विश्वविद्यालय के स्नातक प्रथम वर्ष की मूल्यांकन प्रणाली में बदलाव हो गया है, उसी के बारे में यहाँ पर अपडेट दिया गया। देखिए देखा कि प्रोफेसर राजेंद्र सिंह राज्य विश्वविद्यालय ने स्नातक प्रथम वर्ष की परीक्षा के तहत मूल्यांकन प्रणाली में एक महत्वपूर्ण बदलाव किया है। प्रथम वर्ष के सभी प्रश्न पत्र अब सौ अंकों के होंगे। राज्य विश्वविद्यालय में संगठक महाविद्यालयों की वार्षिक परीक्षाएं 10 मई से प्रस्तावित हैं। प्रथम वर्ष की परीक्षा के लिए मूल्यांकन प्रणाली में जो बदलाव किया गया उसके अनुसार अंकों को क्रेडिट एवं ग्रेडिंग प्रणाली के आधार पर परिवर्तित किया जाएगा। प्रत्येक प्रश्न पत्र में पचहत्तर अंकों की बाह्य पच्चीस अंकों की आंतरिक परीक्षा करवाई जाएगी। स्नातक प्रथम वर्ष के छात्रों के लिए परीक्षा का समय दो घंटे निर्धारित किया गया है। वहीं पर स्नातक द्वितीय एवं तृतीय वर्ष की परीक्षाओं के लिए तीन घंटे का समय निर्धारित होगा। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर अब नए सिस्टम लागू किया जाएगा जिसको नाम दिया गया क्रेडिट एवं ग्रेडिंग प्रणाली। इसके तहत पचास पचहत्तर नंबर की बाह्य परीक्षा होगी और पच्चीस नंबर की आंतरिक परीक्षा होगी। फिलहाल ये जो बदलाव केवल प्रथम वर्ष के छात्रों के लिए ही किया गया है, द्वितीय वर्ष तृतीय वर्ष के छात्रों को कोई भी बदलाव नहीं देखने को मिलेगा।
महत्वपूर्ण अपडेट निकल करके आई है शिक्षक भर्तियों को लेकर के लिखा है, शिक्षा और प्रधानाध्यापक के पदों पर भर्ती महीनों से अटकी। शिक्षा निदेशालय और परीक्षा प्राधिकारी कार्यालय के बीच घनचक्कर बने अभ्यर्थी। प्रदेश सरकार ने जूनियर हाई स्कूलों में सहायक अध्यापक, प्रधानाध्यापक भर्ती प्रक्रिया महीनों से अटकी पड़ी हुई है। पिछले साल नवंबर में परीक्षा परिणाम जारी होने के बाद से प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ी है। कई बार अभ्यर्थियों ने शिक्षा निदेशालय और सचिव परीक्षा प्राधिकारी कार्यालय में प्रदर्शन कर भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ाने की मांग भी की, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। अभ्यर्थियों को उम्मीद है कि नई सरकार के गठन के बाद भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। अभ्यर्थियों ने तय किया कि अगर भर्ती प्रक्रिया शीघ्र नहीं आगे बढ़ाई गई तो एक बार फिर से आंदोलन शुरू होगा। आप लोग जानते होंगे जूनियर ऐडेड विद्यालयों में तकरीबन 1800 पदों पर, जिसमें से पंद्रह सौ पद सहायक अध्यापक के हैं और तीन सौ पद जो हैं वो प्रधानाध्यापक के हैं। तो 1800 पदों पर जो है अक्टूबर में परीक्षा करवाई गई थी और नवंबर को यानी 15 नवंबर को इसका परिणाम जारी कर दिया गया था। लगभग पैंतालीस हज़ार प्रधानाध्यापक के लिए और सत्रह और लगभग पैंतालीस हज़ार सहायक अध्यापक और सत्रह सौ प्रधानाध्यापक के लिए अभ्यर्थी जो है उत्तीर्ण घोषित किए गए, लेकिन प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ने से अभ्यर्थी परेशान हैं। और अभ्यर्थी ज्ञानवेंद्र सिंह का कहना है कि जब शिक्षा निदेशालय में संपर्क किया गया तो वहाँ बताया गया कि पीएनपी से अभी तक कोई परिणाम नहीं आया है, जबकि पीएनपी का कहना है कि परिणाम जो है निदेशालय को भेज दिया गया। यही सारा मामला है। इसके बाद आचार संहिता लागू हो गई और मामला ठप हो गया। अब नई सरकार बनने के बाद ही कुछ प्रक्रिया आगे बढ़ेगी और नहीं बढ़ेगी तो आंदोलन होगा। फिलहाल नई सरकार के बारे में यहाँ पर देखिए लिखा है कि योगी के साथ कई मंत्री भी होंगे, 25 को लेंगे शपथ और लखनऊ के इकाना स्टेडियम में होगा समारोह, मोदी साहब भी आएंगे। तो बड़े बड़े नेता सही आएंगे, साथ में सभी विपक्षों को भी न्योता दिया गया है। और यहाँ पर जो योगी सरकार 2.0 है उसका जो मंत्रिमंडल है वो निर्धारित कर दिया गया है और जो है 25 को शपथ ग्रहण समारोह होगा। असिस्टेंट प्रोफेसर को लेकर के यहाँ पर देखिए अपडेट है कि भर्ती में इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छात्रों का दबदबा। सूबे के अशासकीय महाविद्यालयों में हिंदी विषय के असिस्टेंट प्रोफेसर का रिजल्ट उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ने गुरुवार को जारी कर दिया है। इसमें अंतिम रूप से एक सौ बासठ चयनित अभ्यर्थी जो हैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय के हैं। इसमें हिंदी विषय से इलाहाबाद विश्वविद्यालय से पढ़ाई करने वाले छात्रों को अच्छी सफलता मिली है। तो कुल मिलाकर के एक सौ बासठ अभ्यर्थियों का चयन किया गया है, लेकिन इसमें से इलाहाबाद विश्वविद्यालय के ज़्यादातर छात्र जो है सफल घोषित किए गए हैं। यूपी टीईटी रिजल्ट को लेकर के अपडेट है कि यूपी टीईटी का जो रिजल्ट है वो 25 मार्च के बाद किसी भी दिन जारी किया जा सकता है। पिछली सरकार के कार्यकाल में आयोजित की गई थी ये परीक्षा, लेकिन परिणाम जारी करने में देरी हो गई। अब यूपी में नई सरकार के गठन का इंतजार किया जा रहा है। सरकार के गठन के साथ ही परीक्षार्थियों का इंतजार जो खत्म होगा। 25 मार्च को नई सरकार के शपथ ग्रहण के बाद नया मंत्रिमंडल बन जाएगा और यह प्रक्रिया पूरी होते ही पीएनपी की ओर से रिजल्ट जारी किया जा सकेगा। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने अब तक परीक्षा की अंतिम उत्तर कुंजी भी जारी नहीं की है। तकरीबन 18 लाख अभ्यर्थियों को इसके परिणाम और अंतिम उत्तर कुंजी का इंतजार है। तो इंतजार अब 25 मार्च के बाद कभी भी समाप्त हो सकता है। तो दोस्तों ये हो गई आज की सारी अपडेट। आशा करते वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह के अपडेट पाने के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मॉर्निंग के वीडियो में जो भी न्यूज़पेपर की हेडलाइंस होती है वो कवर की जाती हैं। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।